As a rank holder मैं जब भी अपना पेपर अटेम्प्ट करता था, मेरी यही कोशिश होती थी कि जब मेरी आंसर शीट एग्जामिनर के हाथ में जाए चेक करने के लिए, तो मैं कुछ ऐसा प्रभाव, ऐसा इंप्रेशन उनके ऊपर छोड़ूं कि मजा आ जाए पेपर चेक करने वाले को। और मुझे पता था मैंने अपना पेपर इतनी मेहनत से किया है, तो टीचर भी उसी मेहनत से, उसी शिद्दत से मेरा पेपर चेक करे कि एक बार जब वो मेरा पेपर चेक करने लगे तो कंसंट्रेशन ना बिगड़े। अब कंसंट्रेशन बिगड़ती किन चीजों से है? या तो आपने कटिंग बहुत ज्यादा कर रखी है, पेपर में स्टैंडर्डाइजेशन नहीं है, किसी क्वेश्चन को किसी वे से किया तो किसी डिफरेंट क्वेश्चन को डिफरेंट वे से किया है। जैसे कि मान लो आपने पहले तीन क्वेश्चन तो न्यू शीट से स्टार्ट किए, तो टीचर को लगा कि सिर्फ जो आंसर नंबर है वो आप पेज के टॉप पर लिख रहे हैं, क्योंकि हर क्वेश्चन आप नई शीट से स्टार्ट कर रहे थे, लेकिन बाकी के क्वेश्चन में कहीं भी शीट में कभी बीच में से, कभी नीचे से, कहीं से भी स्टार्ट कर रहा हूं, मतलब आंसर नंबर टॉप पर लिखने में कहीं पर भी दिख रहा है। तो स्टैंडर्डाइजेशन ना होना या फिर पेपर का नीट एंड क्लीन ना होना, ये सभी चीजें टीचर को परेशान करती हैं, जिससे उनका कंसंट्रेशन नहीं बन पाता। अब जब टीचर मेरे पेपर में हंड्रेड परसेंट कंसंट्रेशन से चेक कर ही नहीं रहा, तो मैं डिजर्व नहीं करता बहुत अच्छे मार्क्स लेना, क्योंकि वो शीट ही तो है जो कि टीचर के पास जा रही है, जो मैंने तीन घंटे में लिखा है, तो किसी भी तरह से कंसंट्रेशन भंग नहीं होनी चाहिए। और मैं हमेशा एक स्टेप आगे जाकर सोचता था, ये तो बातें हो गई चलो नॉर्मल, एक स्टेप आगे जाकर मैं क्या सोचता था, मेरे साथ एक एग्जाम में ऐसा हुआ था, नॉट इन प्रोफेशनल कोर्स, उससे पहले ही हुआ था, बीकॉम में हुआ था या मेरे साथ क्लास ट्वेल्थ में हुआ था। सभी कहते हैं कि सफिशिएंट नंबर ऑफ पेन्स लेकर जाओ, तो मैं भी सफिशिएंट नंबर ऑफ पेन्स लेकर चला गया, लेकिन मैं ये सोचता था कि मेरे को डिफरेंट डिफरेंट कंपनी का पेन नहीं लेकर जाना, एक ही टाइप का पेन उसमें डिफरेंट क्वांटिटीज ले जाओ। जैसे मान लो किसी को रेनॉल्ड पसंद है कि रेनॉल्ड से आपका हाथ बैठा हुआ, रेनॉल्ड से अच्छी स्पीड आती है और राइटिंग भी अच्छी आती है, तो आपने चार रेनॉल्ड के पेन रख लिए। बच्चे अक्सर ऐसा नहीं करते, कोई एक पेन डिफरेंट कलर का मैक्स राइटर, रेनॉल्ड, जेटर, तीन चार तरह के ले जाते हैं, विच इज रॉन्ग। पहली बात तो एक ही क्वालिटी का पेन लेकर जाएं, रीजन बीइंग हर पेन की लिखाई अलग होती है, कोई मोटा लिखता है, कोई पतला लिखता है। तो जैसे ही आपका मान लो एक पेन खत्म हो गया पेपर में, तो आप दूसरे पेन से लिखना स्टार्ट करोगे, जैसे ही डिफरेंट पेन आई तो राइटिंग पहले और बाद की चेंज होने लगी। तो अगर टीचर के सामने ये हो गया आंसर शीट में, तो यार फिर से कंसंट्रेशन तो भंग हो गई। तो मैं क्या करता था, एक ही टाइप के पेन्स, अब एक ही टाइप के पेन से भी काम खत्म नहीं होता। आपने रेनॉल्ड के पेन से लिखना स्टार्ट किया, जो आधा भरा हुआ था आपका खत्म हो गया पेपर में। आपने जब नया स्टार्ट किया दूसरे पेन से लिखना, जो फ्रेश पेन है, उसकी राइटिंग स्टार्टिंग में क्या होगा, आपकी लाइट आएगी। पेन जैसे जैसे घिसता जाता है उसकी राइटिंग डार्क होती जाती है, डार्कर और डार्केस्ट हो जाती है लास्ट में। और जब फ्रेश उसको यूज करते हैं नया पेन, तो लाइट होती है उसी पेन की लिखाई। तो जितने भी पेन्स लेकर जाओगे थोड़ा थोड़ा सभी को घिसा कर जाना। अब घिसा कर जाना मतलब ये नहीं पेन पर ऐसे पेज पर लेकर टाइम वेस्ट कर रहे हो। घर में जब प्रैक्टिस करोगे प्रैक्टिकल क्वेश्चंस एक्सेट्रा की, तो सभी पेन्स को थोड़ा थोड़ा यूज कर लो, और जब एग्जाम में लेकर जाओ तो चार पांच जितने पेन्स होंगे सभी ऐसे हों जिनकी राइटिंग एक जैसी हो। मतलब अगर एक पेन खत्म हो भी गया तो भी दूसरा पेन वहीं से कंटिन्यू हो, टीचर को पता ना लगे कि भाई बीच में कहीं ब्रेकेज हुई है। तो एज अ स्टूडेंट तो भाई मैं ये वाली चीजें करता था। अगर आपको लगे कि आप कर सकते हैं तो डेफिनेटली कीजिए। These are very very important things which will definitely pay in your exam. Thank you.